सपने बुनना, संकल्प जागृत करना, नए कामकाज के प्रति अपने रुख को अख्तियार करना, गृहस्थ पक्ष के साथ संबंध सुधारने की प्रक्रियाओं के साथ में चलना, संतान पक्ष के साथ में बेहतर संबंधों की कड़ी में उनको कामकाज में सम्मिलित करने की वादों और इरादों को खुद के साथ दोहराना, ज़मीन ले लेंगे, धनागमन के साथ में ये सारे ही रास्ते देखने वाले होंगे। सबसे पहले तो स्वास्थ्य की कड़ी को अपने लिए सुधार की प्रक्रियाओं के साथ लेकर चलेंगे। ये सारी ही बातें किसी वर्ष के अंतिम सिरे के साथ में व्यक्ति नए वर्ष की खटखटाहट को देखते हुए अपने साथ में दोहराता है और उस मंत्र को अपने भीतर तक स्थापित करने का प्रयत्न करता है। उसी सिरे के साथ में हम भी आपके समक्ष यहाँ 2024 का पूरा ही चर्चा वृतांत लेकर उपस्थित होने का प्रयत्न कर रहे हैं। 2023 अपने संध्या समय की तरफ है। जो कार्य अधूरे रह गए, जो सपने बुने परंतु उसके साथ में कहीं बाधाएं निकल कर आई, कभी लोगों के माध्यम से, कभी सर्कमस्टांसेस की पोजीशंस की वजह से, कभी खुद के रुख की वजह से, उन सारी ही अवस्थाओं में अब क्या सुधार निकल कर आ रहा है, ये भी चर्चा हम आपके समक्ष रखेंगे। वैसे वृषभ राशि के महानुभावों के लिए जो इस वर्ष की शुरुआत है, तथा हम ये बता दें कि जो चार्टिंग आप देख रहे हैं ये 1 जनवरी 2024 के सूर्योदय काल की स्थितियों के साथ की है। तो इस अवस्था में शनिदेव का शश योग को निर्मित करना, राहु का लाभ भाव में पुण्य फलों की स्थितियों के साथ में होना और वहीं पर द्वादश भाव में देवगुरु बृहस्पति का शुरुआती तौर पर अष्टमेश होकर यहाँ इस पोजीशन के साथ में होना अपने आप में अद्भुत व्यवस्था का संकेत है और उसमें भी गुरु मंगल के परिवर्तन की स्थितियां यहाँ समकक्ष रहने वाली रहेंगी और वहीं देवगुरु का दृष्टि निक्षेपण पुनः मंगल के साथ में जुड़ा रहने वाला होगा। इसी वजह से इस वर्ष की शुरुआत के 4 महीनों को और यूं कहें कि वर्ष के पूरे ही क्रम को आपके लिए विलक्षण कहा जा सकता है। संभावनाओं के असीम ओर एवं छोर के साथ में चलता हुआ कहा जा सकता है, तो इसमें कोई भी तरीके की दोराय रहने वाली नहीं होगी। हम चर्चा की यहाँ शुरुआत करते हैं 2024 के लिए प्रथम भाव के साथ। क्या कह रहा है आपका व्यक्तित्व, क्या है उसकी आभा और किस तरह से आप अपने संकल्पों के साथ में चलने वाले रहेंगे। यहाँ जो कई बार आप भुलावों के साथ में खुद को लेकर चलते हैं कि जो कार्य छूट गया कोई दिक्कत नहीं, पुनः नई शुरुआत करते हैं, ऐसी अवस्थाओं के साथ में आप नहीं हैं। जो सामने है उसको प्रक्रियाबद्ध करके चलना है और उसके अंतिम सिरे तक हम स्वयं की स्थितियों के निर्वाह के साथ में चलने वाले होंगे। ये मूल अवस्था आप स्वयं के लिए संप्रेषित करके चल रहे हैं। यहाँ जो आप लंबे समय से स्केप्टिक थे, किस ओर जाएंगे, क्या करेंगे, नई शुरुआत कहीं न कहीं दुविधाओं भरा मंजर तो नहीं लेकर आएगी। उन सारी ही स्थितियों से आप दूर हटकर अपने संकल्पों को पुनः दोहरा रहे हैं। हालांकि यहाँ इस वर्ष की शुरुआत आपके लिए धीमी है, परंतु निरंतरता का प्रवाह जो कंसिस्टेंसी का अटमोस्ट पॉजिटिव फेज होता है वो आपके साथ में बहुत गहराई से स्थापित होकर चलता चला जा रहा है। इसमें कहीं पर भी इतनी सोच और विचार की आवश्यकताएं आपके लिए नहीं। दूसरे अर्थों में आप ये भी देखिएगा कि यहाँ जॉब की पोजीशन के साथ में जो एग्जिस्टिंग बेस है वो काफ़ी हद तक कंसोलिडेशन के साथ में है, अटमोस्ट पॉजिटिव मेजर्स के साथ है। एक विशेषता यह है कि 1 मई 2024 को ही देवगुरु बृहस्पति यहाँ वृषभ राशि स्थान प्रवेश करेंगे, शुक्र राशि स्थान में प्रवेश करने वाले होंगे। थोड़ा सा डेप्थ के साथ में देखें तो अष्टमेश और जो एक तरह से लाभेश की स्थितियां हैं वो प्रथम भावस्थ रहेगी। तो अप्रैल के बाद से लेकर दिसंबर तक की जो जर्नी है उसको और ज़्यादा पेस के रूप में देखा जा सकता है और ज़्यादा पॉजिटिविटी के एक रेप्लिका में एस्टेब्लिश करके देखा जा सकता है। यानी वहाँ से तो सामंजस्य और गहराई से आपके साथ साथ चलता चला जाएगा, जिसमें कोई भी दुविधाओं का मार्ग और माध्यम आपके साथ में नहीं बन रहा है। ये पॉजिटिविटी आप एस्टेब्लिश करने वाले होंगे। गौर कीजिएगा कि व्यापारिक जीवन के साथ में जो खर्चों पर नियंत्रण की स्थिति होती है वो लगातार बनी हुई। एक तरफ तो शनिदेव जो उनकी तीसरी दृष्टि बेहतर होती है अपने नीचस्थ राशि स्थान को देखते हुए, देव गुरु बृहस्पति यहाँ मंगल राशि स्थान के साथ में द्वादश भावस्थ क्रम में चलते हुए चतुर्थ, षष्ठ और अष्टम के साथ में अपने दृष्टि निक्षेपण को रखे हुए हैं। इसी वजह से ये क्लैरिटी बहुत अच्छे से सामने निकल कर आती चली जाती है कि आप यहाँ पर स्वयं को खर्चों की अवस्थाओं से रोकने वाले होंगे। फाइनेंशियल बर्डन्स जो लंबे समय से बने हुए थे उनको कैसे कम करना है, पूरा ही वर्ष उस पर बहुत ज़्यादा ध्यान लगाएगा। यानी कि हमें ऋण मुक्त होकर अपनी जीवन यात्रा को देखना है। ये ताकत एवं तारतम्य बहुत गहराई से आप साथ लेकर चल रहे हैं। ये बात ज़रूर है कि निर्णय अनिर्णय शुरुआती 2 महीनों के साथ में रहेंगे, इसीलिए रफ्तार धीमी है। उसके बाद आपके व्यक्तित्व में सौम्यता बहुत गहराई से बनी रहेगी। हम अपना कामकाज कर रहे हैं, दूसरों ने क्या कहा कैसे कहा उससे कोई अर्थ नहीं है। जिस वजह से आप 2023 में बारंबार परेशान हुए, उस अवस्था से निकल कर आगे बढ़ रहे हैं, क्योंकि कमोबेश 30 अक्टूबर तक राहु द्वादश भावस्थ क्रम में थे, गुरु राहु का चांडाल दोष था, इसी वजह से ये बेसलेस फियर सताते चले गए। हर बात पर बहुत ज़्यादा गौर करना, उसको बहुत गहरे से सोचकर खुद को डिस्टर्बेंसेस के साथ में लेकर चलना, ये जो अव्यवस्थित करने वाले क्रम थे ये पूर्णतया आपसे दूर हटकर आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। इसमें कहीं भी कोई नकारात्मकता नहीं। हम चर्चा द्वितीय भाव की करें तो आप ये देखिएगा कि सूर्य मंगल दोनों ही ग्रही व्यवस्थाएं शुरुआती तौर के ऊपर यहाँ अष्टम भाव में रहेगी, द्वितीय भावस्थ क्रम को देखने वाली होगी, विक्रम बन रहा है।
इसी वजह से पारिवारिक जनों के साथ में इस पूरे ही वर्ष आपको संवाद कौशल बनाकर रखना है। कई बार छोटी-छोटी बातें जो हमें नहीं सुहाती अगले व्यक्ति को कह दी जाती है और वहाँ से कॉन्ट्राडिक्शंस की एक अप्रोच निकल कर आती है। उसे थोड़ा सा फर्म रहकर ख़ुद को संभालने की कोशिश करना आपके लिए अत्यधिक आवश्यक व्यवस्था है। दूसरे क्रम में बारंबार ये निवेदन आपसे करना चाहेंगे कि जो निर्णय आपने स्वयं के लिए ले लिए हैं उसके साथ में फर्म रहिएगा। फाइनेंशियल लेवल पर लिए गए नवंबर दिसंबर 2023 के निर्णय में 2024 की झलक आपको स्पष्ट रूपेण देखने को मिलेगी। परंतु जब एक बार निर्णय ले लिया है कोई निवेश का, मान लीजिए भूमि निवेश का है, मान लीजिए स्टॉक मार्केट के साथ में कोई भी ऐसे इन्वेस्टमेंट की प्रोग्रेसिव अप्रोच है, तो अब उससे इधर उधर देखने की आवश्यकता नहीं। हम जहां हैं वहां से स्थिरवादी होकर चल रहे हैं और वहीं से गतिमान होकर अपनी जीवन यात्रा को देख रहे हैं। ये मंतव्य स्पष्ट करके चलने की पूरी पूरी आवश्यकताएं आपके साथ गहराई से यहाँ पर रहने वाली होगी। कोई भी उतार चढ़ाव का आबद्ध क्रम आप देखने वाले नहीं हो। जो फाइनेंशियल लेवल के ऊपर जो खर्चों की एक्सपेंसेस ड्रिवन अप्रोच होती है वो कंटिन्यूअस नोट पर यहाँ आपके साथ बनी रहने वाली रहेगी। परंतु धन लाभ की श्रेणीबद्ध स्थितियां आपके साथ में यहाँ देवगुरु बृहस्पति के आधार क्रम, शनिदेव के शश योग की वजह से, बुध के शुरुआती तौर के ऊपर एक तरह से सप्तम भावस्थ में बुध शुक्र के लक्ष्मी नारायण की वजह से बनी रहने वाली होगी। ये अतीव तीव्रगामिता आपके साथ में है। कुल जमाजोड़ 2023 के साथ में जो खर्चों के साथ में तारतम्य नहीं बैठ रहा था, सेविंग की पोजीशन तो दूर छोड़ दीजिए, अब वहां से आप खुद को स्टेबलाइज करने वाला मोड़ देते चले जाएंगे। हम चर्चा करते हैं पराक्रम भावस्थ क्रम की। ये महत्वपूर्ण अवस्था है। आप ये देखिएगा कि राहु का जो दृष्टि निक्षेपण है वो अंतिम उपचय से प्रथम उपचय के साथ में रहने वाला होगा। इसी वजह से जो जॉब के साथ में, बिजनेस के साथ में लोगों की कॉन्स्पिरेसी बनी रहती है वो इस पूरे ही वर्ष आपको सताने वाली नहीं है। आप खुद को पूरे तरीके से अवेयरनेस के साथ में लेकर चल रहे हैं। जो पॉजिटिव फ्रेम आपके साथ में कंटिन्यूअस रिफ्लेक्शंस के साथ में चलने वाला रहेगा, कोई भी दुविधा नहीं। कोई प्रमोशन लंबे समय से अटकी हुई थी तो जो ये फरवरी से लेकर मई जून तक का समय आ रहा है, इसको अत्यंत मुखर अवस्थाओं के साथ में देखा जा सकता है। गौर करने लायक बात यह भी है कि जब मकर संक्रांति के बाद का यानी 14-15 जनवरी से लेकर जो 13-14 फरवरी तक का समय रहेगा, इसको भी अद्भुत सिरे के रूप में देखा जा सकता है। कहीं पर भी चिंताओं के मार्फत आधार आपके समक्ष मौजूद रहने वाले नहीं होंगे। ये भी स्पष्टता जरूर बनाकर रखने का प्रयत्न आप करते चले जाएं, परंतु जबरदस्ती लोगों को कॉन्ट्राडिक्ट करने से आप बचिएगा।
अब चर्चा चतुर्थ भाव की, जमीन लेने संबंधी निर्णय इस वर्ष के क्रम में बेहतर कहे जाएंगे। शनिदेव का दृष्टि निक्षेपण सूर्य राशि स्थान के ऊपर है। देव गुरु बृहस्पति की दृष्टि यहाँ जो अमृतमय आधार के साथ में द्वितीय केंद्र के साथ में नवम पंचम बनाते हुए चलेगी। मंगल जब मकरस्थ प्रवेश करके फरवरी मार्च के स्तर के साथ में पुनः आठवीं दृष्टि से जब भूमि भाव को देखने वाले होंगे तो संवत 2080 का जो एक तरह से अंतिम सिरा है, फरवरी मार्च का जो आधार है, आपके लिए अद्भुत से अद्भुत अवस्थाओं को निर्मित कर रहा है। आप निवेश के मार्ग के साथ में चलना चाहते हैं, आप आशियाने के मार्ग के साथ में प्रविष्ट होना चाहते हैं, आप मंगलकारी स्तर के साथ में कोई भी ऐसा निवेश करना चाहते हैं जहां से जीवन यात्रा सुगमता को अवलोकित करने वाली हो, वो मंगल कामनाएं आपके साथ में समय की कर्मशीलता अपने प्रवाह के साथ में लेकर चल रही है। सर्विस इंडस्ट्री संबंधी कामकाज में लेट लतीफी संबंधी स्थितियों से स्वयं को जितना संभालेंगे उतनी ही स्थिरता स्वयं के लिए आप प्राप्त करते चले जाएंगे। बारंबार इस एक बात को अपने साथ में आप मुखरित करते चले जाइएगा। याद रखिएगा कि माता के स्वास्थ्य को लेकर जो लंबे समय से चिंताएं बनी हुई थी, इस वर्ष की शुरुआत के साथ में ही उसमें काफ़ी हद तक आपके लिए फ्रेम्ड अप्रोच यानी पॉजिटिविटी निकल कर आ सकती है। पंचम भाव, अब पंचम में केतु है और बुध के मूल त्रिकोण के साथ में है। राहु जब भी बुध के मूल त्रिकोण के साथ होते हैं इतने बेहतर प्रभाव नहीं देते, परंतु केतु के साथ में ऐसा नहीं है। आकस्मिकता आपके धन लाभ के साथ में बनी रहने वाली होगी, ये स्पष्ट रूपेण संकेत है। और वैसे भी पंचमेश का जो आधार है शुरुआत में 3-11 बना रहा है, इसी वजह से स्टॉक मार्केट को लेकर जो इन्वेस्टमेंट्स हैं वो पॉजिटिव है। आप कोई और पैसिव इनकम सोर्स को अपने कैलिबर के साथ में खोजना चाहते हैं, पहले टाइम स्ट्रक्चर्ड अप्रोच के साथ में चलिएगा। भाग दौड़ की अद्भुत क्षमताएं आपके साथ में बनी हुई है, क्योंकि दशमस्थ शनिदेव और वो भी शशयोग निर्मित करते हुए पुनः व्यापार भाव, पुनः सुख भाव, पुनः व्यय भाव को देखते हुए देवगुरु बृहस्पति चतुर्थ, षष्ठ और अष्टम के साथ में अपना दृष्टि निक्षेपण रखते हुए, इसलिए पंचम की यात्रा के साथ में अपनी क्षमताओं के प्रवाह को देते हुए निरंतर गतिमान होते चले जाना, ये प्रबुद्ध हस्ताक्षर इस समय का आपके समक्ष रहने वाला होगा। पंचम भाव में केतु का आधार ये भी दर्शाता है कि संतान पक्ष के साथ में वैचारिक विद्रोह निकल कर आ सकते हैं। हम किसी भी पोजीशन के कंक्लूजन के साथ में चलने वाले नहीं हों। एक उदाहरण के तौर पर वर्षों की दोस्ती रही है, दोस्त ने कोई से तल्ख बात कही जो हमारे जीवन को सुधारने वाली है, हमको पसंद नहीं आई और हमने टोका टोकी के साथ में कहीं न कहीं आक्षेप की स्थितियों को लेकर चलने का कार्य कर दिया, तो वहीं से व्यक्ति उलझता है। सुलझने की प्रक्रियाओं के साथ में रहिएगा। केतु मोक्ष कारक ग्रह है। जब व्यक्ति छोटी छोटी बातों से आगे बढ़कर देखता है, जहां मोह क्षरित हुए उसे क्षण मोक्ष की गति प्राप्त हुई, ये तीव्रता आपके साथ में संपूर्ण स्थायित्व के साथ में है, जिसको लेकर चलने का प्रयत्न करें। ये भी याद रखें कि शिक्षा संबंधी क्रम में इंस्टेंट डिसीजंस बिल्कुल भी ठीक नहीं है। कई बार व्यक्ति स्वयं को समग्र तौर पर यह बताता है कि हमने स्पॉन्टेनियस डिसीजन ले लिए हैं, परंतु वो निर्णय बिना सोचे समझे होते हैं। केतु ऐसी अवस्थाओं का निर्माण मात्र क्रम है, उसे संभलना आपके लिए हितगामी कहा जाएगा। इस बात को अपने साथ में बारंबार लेकर चलने का प्रयत्न कीजिएगा। और वहीं पर आपके लिए यहाँ संतान सुख की स्थितियों में भी जनवरी से अप्रैल के महीने में यात्राओं से संबंधित क्रम में काफ़ी हद तक सावधानी बरतने की ज़रूरत रहेगी। षष्ठ भाव की यात्रा को तय करते हैं। स्वास्थ्य संबंधी क्रम के साथ में यहाँ शुरुआती चार महीने स्टमक को रिलेट करते हुए प्रॉब्लम्स दे सकते हैं। फरवरी मार्च में जो भी महानुभाव मधुमेह संबंधी रोगों से ग्रसित रहे हैं उन्हें संभलने की आवश्यकताएं हैं। वहीं छः आठ के संबंध के साथ में जब भी कोई प्रमुख ग्रही व्यवस्था यानी राहु जैसी ग्रही व्यवस्था या छः आठ के संबंध के साथ में हो, नर्व्स को रिलेट करते हुए इश्यूज से भी काफ़ी हद तक संभलने की आपको यहाँ आवश्यकताएं हैं। जो भी कामनाएं शारीरिक स्वास्थ्य के साथ में सुधार के सम्यक संकेत दे रही हैं उनको थामने की ज़रूरत है। कोई रूटीन एस्टेब्लिश किया, उससे बेनिफिट हुआ तो अब उससे बिल्कुल भी विरक्त होने वाले नहीं हो। अपनी पूरी ही ताकत को उस ओर लेकर चलने का प्रयत्न करना आपके लिए यहाँ काफ़ी हद तक आवश्यक कहा जाएगा। दूसरे क्रम में इस बात को भी संचालित करके रखिएगा कि जो ऋण संबंधी क्रम लंबे समय से अव्यवस्थित कर रहे थे उससे भी धीरे धीरे दूर रखकर खुद को चलने की ज़रूरत रहेगी। फाइनेंशियल बर्डन्स के साथ में बृहस्पति बारंबार यही बताते हैं कि कमी लेकर आओ। जब सोच के साथ में बृहस्पति ये स्थिरता लेकर चलते हैं तो फिर कहीं पर भी चिंता नहीं रह जाती। इस मूल मंत्र को प्रभावी क्रम में अपने साथ में लेकर चलने का प्रयत्न आप करते चले जाइएगा। और वहीं शत्रु पक्ष यहाँ शुरुआती चार महीनों में बिल्कुल भी हावी नहीं है। आप यहाँ डिप्लोमेटिक अप्रोच के साथ में उनको निरंतर संभालते चले जाएंगे। सप्तम की चर्चा करें, लक्ष्मी नारायण योग की स्थितियां शुरुआती तौर पर ही बनी हुई है। व्यापारिक जीवन के केंद्र बिंदु के साथ में हर्ष है। आप अपनी उम्मीदों के ताने बाने को बेहतर से बेहतर प्रवाह देते चले जा रहे हैं। वो संचालन जो आपके समक्ष है, वो अवस्था जो क्रमबद्ध सिरे के साथ में आपके साथ चल रही है, वहाँ से कोई भी घबराहट के सिरे आप स्वयं के लिए यहाँ देखने वाले नहीं होंगे। ये पॉजिटिव नोट भी है। हालांकि सप्तमेश का अष्टम में होना गृहस्थ पक्ष के साथ में शुरुआत में कहीं ना कहीं कम्युनिकेशन गैप और कॉन्ट्राडिक्शंस के अप्रोच को लेकर आ सकता है। उसको संभालना अत्यधिक आवश्यक व्यवस्थाएं आपके लिए यहाँ पर कही जाएंगी। दूसरे क्रम में इस बात को भी अपने साथ में लेकर चलने का प्रयत्न कीजिएगा कि बिजनेस पार्टनरशिप में शुरुआती तीन महीनों में अत्यधिक संभल कर चलना है। उसके बाद में रफ्तार पुनः लौटती हुई प्रतीत होगी। शुरुआती तीन महीनों में कॉन्स्पिरेसी जैसे अप्रोच से भी काफ़ी संभलिएगा। अष्टम भाव की चर्चा करें, रिसर्च संबंधी कामकाज, एडमिनिस्ट्रेशन संबंधी वर्किंग अप्रोच के साथ में है। शुरुआती तौर से ही आप खुद को काफ़ी फर्म अप्रोच में लेकर चलने वाले होंगे। आपकी निगाह इस वर्ष की शुरुआत के साथ में ही परेशानियों को पहले समझने के ऊपर है और उसके बाद में आगे की यात्रा को तय करने के ऊपर है। एट्थ हाउस ये प्रिसाइज नोट आपके लिए एस्टेब्लिश करता है। अष्टमेश का यहाँ द्वादश में होना, परिवर्तन की स्थितियों को मंगल बृहस्पति का बनाना, विदेश संबंधी कार्यों का अद्भुत संयोग निर्मित करता है।
और वहीं व्यक्ति विशेष जो डेटा साइंसेस के साथ में है, IT field के साथ में जुड़े हुए हैं, एडवांस टेक्नोलॉजी के साथ में विदेश में रहकर किसी भी तरीके के वर्किंग अप्रोच को अपने साथ में सेगमेंटेड करना चाहते हैं, लंबे समय से नौकरी पेशा जीवन में सक्रियता नहीं थी, आप खुद को पहले एक बेस देना चाहते हैं, फिर अपने वेंचर को एस्टेब्लिश करने की ओर जाना चाहते हैं, वो सारी ही स्टेबिलिटी आपके साथ में यहाँ फर्म लेवल पर बनी हुई है। नवम की चर्चा करें तो नवमेश दशम भाव में है, शशयोग बन रहा है। भाग्य, कर्म और अध्यात्म इन तीनों का ही सामंजस्य है। जब व्यक्ति को भाग्य का वर्धन मिला, वो अपने कर्म के साथ में वर्धित हुआ और वहीं से आध्यात्मिक स्पंदन उसको प्राप्त हुआ। यहाँ जो जर्नी शुक्र प्रधान राशि के जातकों के लिए चल रही है वो यही स्पष्ट संकेत देती चली जाती है। हायर एजुकेशन के साथ में टेक्निकल फील्ड, जुडिशियल संबंधी कोई भी फील्ड की स्पेसिफिक अप्रोच, आप यहाँ पर खुद को इंजीनियरिंग संबंधी किसी भी क्षेत्र विशेष के साथ में अब और अलग लेवल के साथ में लेकर चलना चाहते हैं तो वहाँ पर भी प्रवाह सम्यक तौर पर आपके साथ में स्पष्ट रूपेण स्थापित होता चला जाता है, जहां से रुकावटें और बाधाएं बिल्कुल भी आपको घेरने वाली नहीं होती। दशम भाव की चर्चा करें तो यहाँ शशि योग जो निर्मित है वो अपनी अद्भुत आभा को लिए वो है, अपनी तीव्र गामिता के साथ में जीवन यात्रा को लेकर चल रहा है। इस समय के संकेत ये भी बताते हुए प्रतीत होते हैं कि आप यहाँ पिता के साथ में संबंधों में अद्भुत जुड़ाव महसूस कर पाएंगे। जो उनके कार्य लंबे समय से अटके हुए थे, आपके माध्यम आपके मार्ग प्रशस्त करते हुए उसमें स्पष्टता अवलोकित रहने वाली रहेगी। मन के भीतर का शांत चित्त भाव निरंतर तौर पर गतिमान है और वहीं पर इच्छा शक्ति प्रभावी तौर पर आपके साथ में चलती चली जा रही है। इसमें कोई भी और नकारात्मक भाव उपस्थित रहने वाले नहीं है। ये स्पष्टता भी आप लेकर चलने का प्रयत्न जरूर कीजिएगा। पैसिव इनकम सोर्सेज यहाँ इस वर्ष बने रहने वाले हैं। लाभ भाव में राहु पुण्य फलों का उदय है। इसी वजह से कई बार व्यक्ति कहता है कि किस्मत साथ नहीं दे रही है, हमने भी कई ऐसे कर्म किए जो निस्वार्थ भाव के साथ में थे, अंत तो गत्वा उनका परिणाम आए तो सही। वृषभ राशि के महानुभावों के लिए इन तीन सौ पैंसठ छियासठ दिनों का पूरा ही जो संकेत है वो इसी प्रवाह के साथ में निरंतर तौर पर गतिमान होता चला जाता है, जहां से कोई भी और चिंता के क्रम मौजूद रहने वाले नहीं होंगे। हालांकि उसमें भी आप सामंजस्य को लेकर चल रहे हैं। The utmost positive base of your attitude is your gratitude. जो एटीट्यूड आपने अपने साथ में बनाकर रखा हुआ है उसमें ग्रेटिट्यूड की पोजीशन बहुत अच्छे से है, कृतज्ञता के भाव के साथ में चल रहे हैं, इसलिए और ज़्यादा बेहतरी आपके साथ में यहाँ पर बनी हुई है। जो कार्य बिल्कुल अटके हुए थे, बिल्कुल गौण थे, वहाँ से पुनः रफ्तार अवलोकित हो सकती है। द्वादश भाव की चर्चा करें तो खर्चों पर नियंत्रण, विदेश संबंधी यात्राओं के साथ में वृद्धि के प्रतिमान बने हुए, पुनः चेष्टाओं को प्रबल क्रम देना और वहाँ से जीवन यात्रा को देखते चले जाना, ये परिपूरित करने वाले संकेत आपके समक्ष यहाँ मौजूद हैं। तो ये था वृषभ राशि के महानुभावों के लिए वर्ष 2024 का varshik rashifal. हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ निरंतर उपस्थित होने का प्रयत्न करते रहेंगे। धन्यवाद एवं कोटिशः आभार।